नमस्कार दोस्तों, Fat to fit में आप सभी का स्वागत है। Fat to fit का लक्ष्य आपके मोटापे को घटाना, मसल्स को बढ़ाना और एक स्वस्थ जीवन व्यतीत करने में आपकी सहायता करना है। हम सबको पता है कि मसल्स हमारी जिंदगी में कितना कीमती है, क्योंकि ये खाली बॉडी बिल्डर्स और एथलीट्स के लिए ही जरूरी नहीं, बल्कि आम इंसान के लिए भी उतना ही आवश्यक है। इसलिए आज हम बात करेंगे सिक्स साइंटिफिक फैक्ट्स की जो मसल बिल्डिंग में हमारी मदद कर सकता है। Number one, liquid protein amino acid levels को बढ़ा सकता है। अगर आप हमारा न्यूट्रिशन कोर्स को फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता चल गया होगा कि अमीनो एसिड ल्यूसीन शरीर में प्रोटीन्स के निर्माण और मसल बिल्डिंग में कितनी अहम भूमिका निभाता है। इसलिए अगर आप एक्सरसाइज के बाद Liquid Protein ड्रिंक पीते हैं तो मसल मास और स्ट्रेंथ के लिए वो बेहतरीन हो सकता है। In fact International Journal of Sports Nutrition में पब्लिश जर्नल के अनुसार Liquid Protein सप्लीमेंट्स फूड के मुकाबले ब्लड अमीनो एसिड लेवल्स को बढ़ा सकता है। तो यदि आप पर्याप्त प्रोटीन रिच फूड्स ग्रहण नहीं करने पा रहे हैं तो प्रोटीन सप्लीमेंट्स लेने में ना घबराएं, पर ऐसा प्रोटीन सप्लीमेंट लें जिसके हर स्कूप में कम से कम two to three grams leucine हो। Number two, protein rich meals ज्यादा एनाबॉलिक होते हैं। इस फैक्ट में घुसने से पहले समझ लेते हैं कि एनाबॉलिज्म होता क्या है। सिंपल लैंग्वेज में एनाबॉलिज्म का मतलब है building complex molecules in the body. In complex molecules में प्रोटीन भी आता है। हाई प्रोटीन सिंथेसिस का मतलब है कि हायर मसल ग्रोथ। रिसर्च के अनुसार twenty to thirty gram of protein per meal muscle growth को बढ़ा सकता है। इसलिए कोशिश करें कि हर मील में कम से कम twenty to thirty grams of protein हो। नंबर थ्री, विटामिन डी और स्ट्रेंथ। विटामिन डी और स्ट्रेंथ का रिलेशन बिल्कुल स्पष्ट तो नहीं है, लेकिन higher levels of vitamin D और हायर मस्कुलर स्ट्रेंथ का एक कनेक्शन जरूर है, चाहे वो बच्चे हों या बड़े। कुछ एक्सपर्ट्स के अनुसार अगर आपको पर्याप्त सनलाइट नहीं मिल रही है तो आप thousand to two thousand international units of vitamin D supplements प्रतिदिन ले सकते हैं। Number four, increase protein intake muscle loss को बचा सकता है। जब कोई भी व्यक्ति इंजर्ड या बीमार होता है तो उसकी एक्टिविटी लेवल गिर जाती है। एक्टिविटी लेवल के घटने के दस दिन के बाद ही मसल लॉस होना शुरू हो जाता है। प्रोटीन सिंथेसिस और भूख भी घट जाती है और प्रोटीन ब्रेकडाउन वहीं दूसरी ओर बढ़ जाता है। एथलीट्स में स्ट्रेंथ, पावर और एंड्योरेंस तीनों ही गिर जाता है। इस दौरान अगर प्रोटीन इंटेक को बढ़ाया जाए तो मसल लॉस को काफी हद तक रोका जा सकता है।
Number five, light load weight training. एक डेनिश स्टडी के अनुसार अगर आप लंबे समय तक अपने मैक्सिमम एफर्ट का वन फिफ्थ भी लगाते हैं तो ये प्रोटीन यूटिलाइजेशन को बढ़ा सकता है। इसका मतलब ये है कि जहां आप बीस केजी का वेट उठा रहे थे, वहां अगर आप चार केजी से लंबे समय तक एक्सरसाइज करते हैं तो मसल ग्रोथ में हेल्प करेगा। ये इंफॉर्मेशन खासकर उन लोगों के लिए लाभदायक है जो इंजरी या बीमारी के कारण इंटेंसली ट्रेन नहीं कर पाते। अब ये technique well trained body builders में काम करेगी कि नहीं करेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। Number six, mono unsaturated fats. Saturated fat से भरा हुआ डाइट ओबेसिटी और डायबिटीज दोनों को ही जन्म दे सकता है, लेकिन जो फूड्स मोनो अनसैचुरेटेड फैट से युक्त होते हैं वो आपके हेल्थ के लिए बेनिफिशियल हो सकते हैं, जैसे कि olive oil, avocado, peanut butter, almonds, cashew और बाकी सब नट्स। मसल्स के साथ साथ ये एनर्जी लेवल्स को बढ़ाकर मूड भी अच्छा कर सकते हैं। तो ये तो थे हमारे six scientific facts for muscle growth. अब इनमें से आपको कौन कौन से पसंद है और आप किस किस पे अमल करते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
अगर आप काफ़ी दिनों से वेट लॉस या मसल गेन करने के बारे में सोच रहे हैं और आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, आपको कोई हल नहीं मिल पा रहा है, तो आप हमारी वेबसाइट में जाकर किसी भी कोच के अंडर में एनरोल कर सकते हैं, जो आपको डाइट प्लान, वर्कआउट प्लान दोनों बना के देगा और साथ ही हर हफ्ते आपके साथ कनेक्ट करेगा ताकि आपको मोटिवेशन मिलता रहे और रिजल्ट्स के हिसाब से प्लान को चेंज किया जा सके। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आपने आज कुछ नया सीखा हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद और जय हिंद।